हेलो गाइज विल्कम बैक टू माइच चैनल राम राम जी कैसे है आप लोग आप लोग बहुत बढ़ियां बहुत मज़े में हूगे और आज देने फ्राइडे और फर्स्ट जन्वरी है तो सबको हैपी न्यूएर हैपी न्यूएर टू आल गाइज सबके जीवन में सुखी स अनसार बना रहे हैं सबके लाइफ में देश सारी खुशिया रहे हैं बस मैं यहीं प्रेय करती हूं और यह ब्लॉग तो नहीं आना जाना है घर में ही रहना है तो बस नौर्मली सिंपल्सा में कर रही हूं वही अपने आखों को जो में थोड़ा सा कर लेती हो ना थोड़ा बस में लाइनर को ही लगा लेती हूं अपने आँओं पर यहीं कर लेती हूं मेरा मेकाप कंप्लीट व¡ लगा लिया की सी लेगा थी लिविट लेक लिपस्टिक लिवेवाद ग़ा सब्सकर ऐसी लगा हूंगि हलकी सी नॉर्मल तरीके से और आज मिने साडि वΕ्य कीये त फिर मिलती हूँ और वंसगें हैपी नुआ नुआ अर्फ दो ऑ्यागी हूए हूना है और क्या हूँ मुझे ज़रूर बताना आग मैं साणी पहन की हुई है नुआ अफ़ आप लिर में आप पहने है थाणि यहार लगए है थाढ़ल अधे लगहा यह थ्जा हूंत लिगा लोग्टी नुए ख कभी कभी ऐसा अच्छा लगता है मैं सोची थी कि मैं जाओंगी मंदिर बट क्या होता हूं लेडीज अली प्रॉब्लम हो गई तो इससे में मंदिर नहीं जा पाई गर में पूजा हुजा जो भी थी वह कर ली थी अम लोगोंने और चलो हम इस ब्लोग की शरुआत कर दिये द बताना मुझे यह साड़ी का कलर के ऐसा लग रहा है ठीक है बहुत सिंपल साधाना से साड़ी है यह साड़ी पेरी ससुराल के तरफ से यह वाली चड़ाई गई थी और भी कई सारी है जरूर दिखाऊंगी मेरे काफी फ्रेंड ने बोला है का आपने साड़ी का कलेक्षन द दिखाया होगा तो वही वाली सबसी बच्ची होई थी और यहां पर थोड़ी सी आलू की भुझिया मैंने बना ली है अपने और ममी के लिए और रोटियां से लिए बस यह हमारा आचकाल लेंज तो आए मुझे यह बहुत सा पसंद है पहले स्कूल टाइम में हम लोग लें आलू की भुझिया और प्राटा तो चलिए आप लोग भी आजाए लेंज पे और फ्रेंट्स यहां पर आप एक सकते हो कि मैक्स को थोड़ा सा दूब दी खाने यह ले आये थे और दूब दीखा देते हैं इसको 10-15 मिट तक मतलब यहां पर यह ले आए हैं फिर थोड़ी पकड़े रहते हैं और फ्रेंट्स यहां पर मुझे थंड लगने लगी दूप से आने के बाद तो और थंड लगने महसूस होने लगती है अगर कमरे में आऊ तो तो मैंने यहां स्वेटर वेर कर लिया है इसलिए तो अब तोड़ी दिर बैठोंगी और फिर देखते हैं क् करते हैं फ्रेंट्स है याँ जो तो मेरी गल्फ्रेंड क्योंके तो फ्रेंज मैंने कैमरा कोई भी नहीं उठाए था इसके बाद दिन में फिर मैं डैरेक्शाम को उठा रही हूं और यहां पर मैं काट रही हूं अपना सबसी यां राट के डिनर के लिए सब्सी बनानी है की सब्सी बनाओंगी आज आप से सेयर करूँंगी है बहुत ही अलग तरीके से यूनिक तरीके से बनाऊंगी आप से recognize आप लोग वीडियो के साथ बने रहेगा थे रेसिपी मेरे साथ और जब भी मटर छीलने आप बैट भी होता होगा कि बीट एसे च्छलते चलते जाता होगा मेरे साथ की चला एइसाइसा बहुत होता हैbuilding मुझे में भाथ पसंद आती है के चुह में पर यह दूद ले आया था तो दूद भी गरम होने के लिए मैं चड़ा दूँगी और साथ में बोल दिया है इनकी मटर और टमाटर की जो मीठी वाली चटनी होती है वो बनाने को मुझे तो मीठा नहीं उतना पसंद आता तो मैं वो चटनी बिल्कुल भी नहीं खाती हूं य दो दूद आज के लिए झाल जाए और दो दोगी और नमक डाल दूँगी और इसको पका दूँगी लास्ट में आधा और एक चम्मच के करीब ऐसी कुछ चीनी डाल दूँगी और पका दूँगी बस यह मीठी वाली इनकी चटनी बनके रेडि हो जाएगी तो फ्रेंज चलिए अब मैं अपनी रेसिपी आप से शेयर करती हूं सबजिया कट गई है दोबी लिये मैंने तो यहां कड़ाई में चड़ा दिया है और इसको होट रख दिया है गरम होने को थोड़ा सा जादा ओल लिया तो और जैसी गरम होगे तो सारी सबजियों को मैं बून लूँगी आलू मटर गोभी सबको मैं एक साथ अच्छे से बून लूँगी गोल्डेन ब्राउन होने तक इस जब तक तक इसका कलर नहीं आएगा वैसे तो खाली नॉर्मली हम लोग आलू और गोभी भूनते बट मैं यह सारी सबजियां बून रही हूं इसे अंहां जानी के लिगांतीर से करइं अउनली को झालने गीजेए सब्जाशकर पऑर से पहला से बूलूगीं रांळ तक इस ऐसे बुह उन डूर इधें यह बून चुका है प्रेंस और यह इतनी अच्छी टकनिक बाताऊं गया अपको प्रयान नहीं नइक तो खुआँ गय तो यहां पर मसाले में मैं गोल्डी मसाला यूज कर रही हूं और यहां पर हल्दी मैं डाल रही हूं और इसको अच्छे से मिक्स करके मसाले को भून लोंगी मैं फ्रेंड्स और मसाला जैसे कि मैंने बताया चार से पांच मिर तक मैं भूनती हूं अच्छे से और इसी टाइम पिस में मैं डाल देती हूं नमक तो यही वो टक्निक है फ्रेंड्स तो आप अगर नमक डाल दो मसाले भूनते साथ में तो जो प्याज लैसून टमाटर सब रहता है वो अच अच्छा लग रहा है नहीं सब्सक्राइब कर रही हूं बैटकर इसी तरह लग रहा है कि पस इसी तरह खाने को मिल जाए है ना तो लेकिन मैं बनाने वाली हूं रसेदार फ्रेंड्स तो आप इस तरह भी बना सकते हो आप जो तो बस नमक की कॉंटिटी आप कम रखना तो पानी मुझे इसमें लगेगी अप्ती पानी मैं इसमें एड कर दी है और ज्यादा रसे वाली नहीं बना रही हूं कमी इसका पानी मैंने रखा हुआ है इसके बाद लास्ट में डाल डूंगी धनिया धनिया डालना बहुत ज़री तो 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 आच्छा आता थोड़ी प्रेंड्स चल्दी से आजओ डिनर पर फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको मेरा आज का ब्लोग आइधिंग जरूर अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर देना और मैं करती हूं अपने इस ब्लोग का एंड और अभी जस्ट जा रही हूं यह सब लाइनर वगर चुड़ाने क्योंकि मैं अगर सितरह लगा लेती हूंना बहुत जाध़ा राइनर मेरे आग सर्म्मग करती हैं आग लेड़ी जल्दी से करके सोज जाओंगे क्योंकि दूड़ा रेस्ट की भी जरुवत होती है न यार देखो सारा दिन घर का काम करना मेक्स को भी मैने ले लिया तो उसकी भी देखभाल करना उसके भांगा दरना आज मैंने उसका दूसे बनााया क्योंकि सारे कप्रा उसके चोटे तो दूसरा कपड़ा उसका बनाया है तो फिर उसके पीछे भागना दोरना घर का काम करना उपर से वीडियो रिकोर्ट करके एडिटिंग अगरे करना तो थक जाती हूं थोड़ा सा तो और तो इसलिए थोड़ा सा रेस्ट मुझे भी चाहिए है और आख में बहुत जाता पे